Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala। आज के इस video में हम कवर करेंगे 8 और 9 January 2023 के important current affairs के क्वेश्चंस। इस video का जो pdf है वो आप लोगों को मिलेगा टेलीग्राम ग्रुप से, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके अलावा जो मंथली current affairs की आपके दिसंबर की वीडियोस हैं वो भी आपकी अपलोड हो गई हैं। सो प्लेलिस्ट जो है मंथली current affairs की, उसमें आपको सभी मंथ वाइज जो pdf जो भी वीडियोस हैं वो आप लोगों को मिल जाएंगी। और इन सब की भी pdf आप लोगों को कहाँ पर मिलेंगे याद रखिएगा, जितने भी वीडियोस हैं सभी के pdf आप लोगों को मिल जाएंगे टेलीग्राम ग्रुप से, वहाँ से आप इजीली, अ, फ्री में ले सकते हैं। तो चलिए आप इस video को शुरू करते हैं इंपॉर्टेंट डे से। सो एट्थ ऑफ January को एक इंपॉर्टेंट डे ऑब्जर्व किया जाता है, world Buddhist flag day. So याद रखिएगा, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लेंगे कि कब ये दिन ऑब्जर्व किया जाता है। अब ये दिन क्यों ऑब्जर्व किया जाता है, तो बौद्ध जो बुद्धिस्ट फ्लैग डे है ये एक तरीके की एनुअल हॉलीडे है जो कि बुद्धिस्ट के द्वारा सेलिब्रेट की जाती है पूरे वर्ल्ड में। जो बुद्धिस्ट फ्लैग है उस फ्लैग को ऑनर देने के लिए, उसको सम्मान करने के लिए ही इसको ऑब्जर्व करती हैं। और ये जो बुद्धिस्ट फ्लैग है ना, ये एक इंटरनेशनल सिंबल है बुद्धिज़्म का। सो, इसी को सम्मान देने के लिए, ऑनर करने के लिए ये दिन जो है 8 जनवरी को मनाया जाता है। अच्छा, बुद्धिज़्म की बात ही हुई है तो बुद्धा जी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट हम लोग फैक्ट देख लेते हैं जो कि डायरेक्टली एग्जाम में पूछते हैं। सबसे पहले याद रखेंगे कि बुद्धा जी का जन्म हुआ कहाँ पे था, लुम्बिनी, जो कि कहाँ पे है, नेपाल में। ऑब्टेन्ड हिज एनलाइटनमेंट, यानी उनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी, बोध गया में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Gave his first sermon in Sarnath, तो उन्होंने जो अपना पहला उपदेश दिया था सारनाथ में दिया था। और उनकी मृत्यु कहाँ पे हुई थी, कुशीनगर, जो कि है उत्तर प्रदेश में। Sarnath is a place where Gautam Buddha first taught the Dharma, then Buddhist Sangha has originated. So Sarnath वो प्लेस है देखिए जहाँ पे गौतम बुद्धा ने पहली बार धर्म को, जो धर्म है ना उसको सिखाया था। उसी के बाद बुद्धिस्ट संघ जो है उसको, उसका, अ, मतलब एक तरीके से वो जन्म हुआ बुद्धिस्ट संघ का, या उसे कह लीजिए वो ओरिजिनेट हुआ। Then अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि Gautam Buddha ji is a founder of world religion of Buddhism. तो बुद्धिज्म के फाउंडर कौन कहे जाते हैं, गौतम बुद्धा। ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि आपसे एग्जाम में डायरेक्टली पूछते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डे है प्रवासी भारतीय दिवस, वेरी इंपॉर्टेंट। ये दिन आपका सेलिब्रेट होता है नाइन्थ ऑफ January को। सो, हर एक 2 साल के बाद इंडिया कमेमोरेट करता है प्रवासी भारतीय दिवस। ये दिन क्या होता है देखिए, रिकॉग्नाइज किया जाता है जो इंडियन कम्युनिटी है उसका क्या कंट्रीब्यूशन है एक्सपेंशन और एडवांसमेंट ऑफ आवर नेशन में, यानी हमारे भारत की उन्नति में उनका जो योगदान है उसको मान्यता देने के लिए हर दो साल में भारत प्रवासी दिवस जो है वो मनाता है। इस दिन को एनआरआई भी डे के एनआरआई डे के नाम से भी जानते हैं और ये दिन ऑनर करता है महात्मा गांधी के जो जब वो साउथ अफ्रीका से इंडिया लौटे थे 1915 में, उस दिन का भी सम्मान करता है ये दिन। तो इसको एनआरआई डे के नाम से भी जानते हैं। तो दोनों नाम इसके ध्यान रखना। शुरू करते हैं और इससे पहले हम लोग इसकी थीम ध्यान रख लेते हैं कि इस बार जो प्रवासी भारतीय दिवस है उसकी थीम क्या रही है। Diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal. जो एनआरआई डे है ये बहुत ही फेमस और बहुत ही पॉपुलर है भारत में और इस बार सेवनटीन्थ नंबर का प्रवासी भारतीय दिवस कन्वेंशन का आयोजन किया गया किया जाएगा। तो ये भी इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, कौन सा कन्वेंशन रहेगा, सेवनटीन्थ। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। पहला क्वेश्चन है which country has approved the first ever vaccine for honey bees for the protection from the American foulbrood disease. तो अमेरिका का जो फुल, अमेरिका में देखिए फुल ब्रूड डिसीज़ है, उस डिसीज़ से सुरक्षा के लिए मधुमक्खियों के पहले टीके को मंजूरी किस देश ने दी है? ये मंजूरी दी है यूएसए ने। सो, ये जो वैक्सीन है देखिए, ये वैक्सीन को एडमिनिस्ट्रेटिव किया जाएगा along with the royal jelly feed given by the worker bee to the queen bee. यानी जो वर्कर मधुमक्खियां हैं उनके द्वारा जो क्वीन मधुमक्खी है उसको दिया जाने वाला जो रॉयल जेली फीड है उसी के साथ जो है इस वैक्सीन को दिया जाएगा। The developing bee larva will have immunity. ये क्या काम करेगा देखो, ये रोग प्रतिरोधक क्षमता पैदा करेगा उस डिसीज़ के अगेंस्ट। और डिसीज़ का नाम क्या है, फुल ब्रूड। ये एक तरीके का इन्फेक्शियस डिसीज़ है और ये किसकी वजह से होता है, तो बैक्टीरियम पेनिबैसिलस लार्वा के कारण जो है ये डिसीज़ होता है और इसी डिसीज़ के लिए ये पहली वैक्सीन है जिसको यूएसए ने अप्रूवल दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India will host a special virtual summit on twelfth and thirteenth of January called Voice of Global South Summit. What is the theme of this summit? तो यहाँ पे हमें बताना है, देखिए सबसे पहले ध्यान रखेंगे कि इसको होस्ट कौन करने वाला है, इंडिया इसे होस्ट करेगा और इस समिट का नाम है voice of global south summit. इस समिट की थीम क्या रही है ये हमें बताना है। सो राइट आंसर है unity of voice unity of purpose जो है इसकी थीम रही है। ये जो समिट है ये समिट है India's attempt to provide a common platform to discuss concern affecting developing countries. तो डेवलपिंग कंट्रीज़ को जो चीज़ें प्रभावित करती हैं उन सभी पर डिस्कस करने के लिए एक मंच प्रदान करने का भारत का ये प्रयास है। इस इनिशिएटिव को इंस्पायर किया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। विज़न ऑफ सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास एंड सबका प्रयास एंड इंडिया's फिलोसफी ऑफ वसुधैव कुटुंबकम। तो ये सभी प्रेरित करता है इस इनिशिएटिव को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which edition of Pravasi Bharatiya Divas convention is being organised is Indore from eighth January to tenth January in partnership with the government of Madhya Pradesh. तो स्टार्टिंग में भी मैंने आपको बताया था कि कौन सा एडिशन, अ, जो है इस बार आयोजित हो रहा है। तो प्रवासी भारतीय दिवस कन्वेंशन का जो एडिशन है वो है सेवनटीन्थ और ऑर्गेनाइज कहाँ पे हो रहा है ये भी ध्यान रखना, इंदौर में मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के साथ पार्टनरशिप करके इसे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। इसकी थीम ये आपको याद रखनी है, diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal. Ministry of external affairs ने ऑल्सो लॉन्च किया है सुरक्षित जाएं प्रशिक्षित जाएं, go safe go train campaign. तो इसे, अ, जो है लॉन्च किसने किया है, इस क्वेश्चन से ये भी पूछ सकते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने। इस कैंपेन को लॉन्च करने का उद्देश्य ये है कि लोगों को ट्रैवलिंग के दौरान में, अ, सेफ और जो लीगल चैनल्स हैं उनकी इम्पोर्टेंस उसके बारे में अवेयर करना जो है इसका मेन उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, who has launched the theme of Y twenty summit logo and website in New Delhi in the curtain raiser event of Y twenty summit India. Y twenty जो समिट इंडिया के, अ, सर्टेन रेजर इवेंट में नई दिल्ली में जो ये समिट है इसकी थीम, इसका लोगो और जो इसकी वेबसाइट है इसे किसने लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया है अनुराग ठाकुर ने। अनुराग ठाकुर के पास में कौन सी मिनिस्ट्री है? तो इनके पास में है youth affairs and sports ministry, ये भी ध्यान रखना। और अभी देखिए रिसेंटली इन्होंने इनॉग्रेट किया था स्पोर्ट्स साइंस सेंटर, और ये कहाँ पे किया था? कर्नाटक के उदुप्पू में इसे इनॉग्रेट किया गया था। इसके अलावा खेलो इंडिया का जो नया डैशबोर्ड है वो भी अनुराग ठाकुर ने लॉन्च किया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ ध्यान रखना इनसे कि इन्होंने नेशनल लेवल जो कबड्डी चैम्पियनशिप है इसको भी इनॉग्रेट किया। एफ आई एच जो हॉकी वर्ल्ड कप होने वाला है इस बार 2023 में, तो हॉकी वर्ल्ड कप की जो ट्रॉफ़ी है देखिए उसको अनवील किया था अनुराग ठाकुर ने, और इस ट्रॉफ़ी को अनवील कहाँ पे किया गया था? न्यू दिल्ली में। इसके अलावा अनुराग ठाकुर ने इनॉग्रेट किया था water sports centre Himachal Pradesh में। तो ये सभी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है अनुराग ठाकुर से रिलेटेड। अब क्वेश्चन से रिलेटेड बात कर लेते हैं। तो जो ये वाई ट्वेंटी यानी यू ट्वेंटी है, ये एक ऑफिशियल यूथ इंगेजमेंट ग्रुप है जी ट्वेंटी ग्रुप का। ये, अ, क्या करता है देखिए, यूथ को एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है जहाँ पे वो अपने विज़न और अपने जो आइडियाज़ हैं उनको श-, अ, एक्सप्रेस कर सकते हैं।
तो उसमें उनकी जी ट्वेंटी जो है उनकी प्रायोरिटी रहेगी। इस इवेंट के दौरान panel discussions of young achievers will also take place in the second session. एक तरीके से जो भी यंग अचीवर्स हैं डिस्कशन वगैरह किया जाएगा पूरा इस इवेंट के दौरान। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, a military tattoo and tribal dance festival Adi Shaurya Parv Parakram का will be held at which city on January twenty third twenty four two thousand twenty three. तो एक सैन्य टैटू जनजातीय जो नृत्य महोत्सव है ये किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो इसका आयोजन जो है वो किया जाएगा न्यू दिल्ली में इसका आयोजन किया जाएगा। दो दिन का ये फेस्टिवल है जिसमें शोकेस किया जाएगा the process of the armed force and the ethnic beauty of India's tribal culture. तो भारत का जो ट्राइबल कल्चर है उसकी जो सुंदरता है उसका प्रदर्शन इस दौरान किया जाएगा। रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन 2023 का ही एक पार्ट है और ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की 126 जो बर्थ एनिवर्सरी इस बार है उसको भी ये मार्क करता है, ये फेस्टिवल शो करता है the progress of armed force and ethnic beauty of India's tribal culture. तो यहाँ से हमें एक चीज़ और ध्यान रखने की नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की इस बार कौन सी बर्थ एनिवर्सरी होगी, 126। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Odisha chief minister Naveen Patnaik has inaugurated the state of art hockey stadium in Rourkela. The stadium has been named after which freedom fighter? So Orissa के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने राउरकेला में एक हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन किया है। ये जो हॉकी स्टेडियम है इसका जो नाम है इसका नाम रखा जाएगा बिरसा मुंडा जी के नाम पर। ये ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। और कहाँ पर है ये, ये हॉकी स्टेडियम, ये भी हमें ध्यान रखना है, राउरकेला में। इस हॉकी स्टेडियम के साथ ही उन्होंने हॉकी वर्ल्ड कप विलेज इसका भी इनॉग्रेशन किया है, जो कि house which will house the team of the upcoming, जो अपकमिंग हॉकी वर्ल्ड कप है देखिए उसमें जो है वो इसकी टीमें होंगी। तो इसका उद्घाटन भी किसने किया है? उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक ने। अच्छा, उड़ीसा की बात करते हैं तो कैपिटल यहाँ की है भुवनेश्वर, सीएम यहाँ के हो गए नवीन पटनायक और यहाँ पे जो गवर्नर है उनका नाम है गणेशी लाल। उड़ीसा का देखिए जो गंजम डिस्ट्रिक्ट है ना, ये याद रखिएगा, ये चाइल्ड मैरिज फ्री डिस्ट्रिक्ट बना है इंडिया का। इसके अलावा इंडिया ने सक्सेसफुली लॉन्च किया था प्रलय मिसाइल को, और कहाँ पर लॉन्च किया गया था? उड़ीसा में। इंडिया का जो पहला ओलंपिक वैल्यू एजुकेशन है इसे भी लॉन्च किया गया था उड़ीसा में। इंडिया की जो पहली ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी है, ये ऑब्जर्वेटरी कहाँ पे खोली गई? तो इसे खोला गया उड़ीसा में। तो ये हमारी कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उड़ीसा से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Union social justice and empowerment minister doctor Virendra Kumar has inaugurated Purple Fest celebrating diversity in which state. तो जो केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं डॉक्टर वीरेंद्र कुमार। इन्होंने किस राज्य में पर्पल फेस्ट सेलिब्रेटिंग डाइवर्सिटी का उद्घाटन किया है? तो इसका उद्घाटन किया गया है गोवा स्टेट में। इसका उद्देश्य ये है कि कैसे हम, किस तरीके से हम एक साथ आ सकते हैं, एक इंक्लूसिव वर्ल्ड और बनाने के लिए कैसे हम सभी पूरे दुनिया में, अगर हम विश्व भर की बात करें तो समावेशी दुनिया बनाने के लिए किस तरीके से लोग एक साथ आ सकते हैं, इसी को ही ये पर्पल फेस्ट शोकेस करता है और ये गोवा का अपने तरीके का पहला ऐसा फेस्टिवल है। कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ अगर हम यहाँ से रिवाइज़ करें तो देखिए अभी वीरेंद्र कुमार ने शिल्प समागम जो था इसको न्यू दिल्ली में इनॉग्रेट किया था। इसके अलावा जी किशन रेड्डी ने eleventh edition of Manipur Sangai festival तो इसका इनॉग्रेशन किया था और इसका एडिशन कौन सा था, इलेवेंथ। Then next ध्यान रखेंगे सर्वानंदा सोनोवाल ने आयुष उत्सव का इनॉग्रेशन किया और इसका इनॉग्रेशन कहाँ पे किया गया, ये भी ध्यान रखना, कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। In which state of India the world first palm leaf manuscript museum has been inaugurated? So Bharat के किस राज्य में दुनिया के पहले ताड़ के पत्ते की पांडुलिपियों के संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है? तो किस राज्य में किया गया है? स्टेट है यहाँ पे Kerala is the right answer. ये जो म्यूजियम है इसमें 187 मैनुस्क्रिप्ट्स जो है वो रखे गए हैं, जो पूरी तरह से प्राइमरी सोर्सेज हैं, जो भी स्टोरी बेस्ड है ना उनके पूरे तरीके के ये प्राइमरी सोर्स हैं। ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं, these documents are written on clean and clear palm leaves. बहुत ही साफ और जो एकदम क्लियर का जो कि ताड़ के पत्ते हैं उन पर ये लिखे होते हैं, जिन्हें रिकॉर्ड रूम में जो है रखा जाता है। उस काल में देखिए इन ताड़ पत्रों का वर्णन लिखने से पहले जो है उनका उपचार किया जाता था, मतलब पहले उनको पूरी तरीके से क्लीन, पूरा उनको क्लियर किया जाता था, देन उन पे सारी चीज़ों का वर्णन किया जाता था। अब बात आती है केरल की, तो मैप में अगर देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह केरला स्टेट, सीएम है पिनरई विजयन, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। यहाँ पे लोकसभा सीटें हैं ट्वेंटी, राज्यसभा सीटें हैं नाइन। स्टेट एनिमल है यहाँ का इंडियन एलिफेंट और स्टेट बर्ड है great hornbill. Anamudi Shola national park, Eravikulam, इसके अलावा पेरियार साइलेंट वैली, ये आपके इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं केरल से। केरल से अगर हम कुछ और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ की बात करते हैं तो केरल की सरकार ने वुमेन फ्रेंडली टूरिज्म जो प्रोजेक्ट है इसे शुरू किया था। केरल के रिसर्चर्स ने एक नई स्पीशीज डिस्कवर करी थी हनी बी की। देन नेक्स्ट न्यूज़ है इंडिया का जो पहला कार्बन न्यूट्रल फार्म है इसे भी इनॉग्रेट किया गया था केरल स्टेट में। केरल के चीफ मिनिस्टर ने इंडियन लाइब्रेरी कांग्रेस का इनॉग्रेशन किया था केरल के कन्नूर डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट न्यूज़ ध्यान रखना, इंडिया का जो इंडिया में प्रोजेक्ट जो वनीकरण है ये भी आपका केरल स्टेट में ही लॉन्च किया था। केरल के चीफ मिनिस्टर पिनरई विजयन ने लॉन्च की थी कुंजप एप्लीकेशन। ये एक मोबाइल एप्लीकेशन है जो कि बच्चों को साइबर क्राइम से बचाने के लिए इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया था। तो ये सभी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं केरल से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। Which of the following state government has begun caste survey in different part of the state? तो किस राज्य की सरकार ने राज्य के विभिन्न हिस्सों में जो जाति सर्वेक्षण है इसे शुरू किया है? तो इसे शुरू किया है बिहार की सरकार ने। जो बिहार के चीफ मिनिस्टर हैं नीतीश कुमार, उन्होंने क्लियर किया है कि सिर्फ कास्ट ही नहीं, सब कास्ट जो है उनको भी कैटलॉग किया जाएगा। हर एक फैमिली के इकोनॉमिक स्टेटस के साथ साथ इन सभी को भी सूचीबद्ध किया जाएगा। अब इस कास्ट सर्वे को करने से हेल्प ये मिलेगी कि जो भी रिक्वायरमेंट मीजर्स होंगे, यानी जो ड्राइव्ड सेक्शंस हैं उनके अपलिफ्टमेंट के लिए, उन्हें उनके उत्थान के लिए जो भी उपाय करने होंगे उसमें काफ़ी ज़्यादा इस सर्वे से मदद मिलेगी कि किसको कितना अपलिफ्टमेंट करने के लिए कितनी मदद की ज़रूरत है, वो सारी चीज़ें सर्वे से पता चलेंगी। बिहार की बात करते हैं तो बिहार डे जो है हर साल 22 मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है। बिहार की स्थापना हुई थी 22 मार्च 1912 को। कैपिटल है पटना, चीफ मिनिस्टर है नीतीश कुमार, गवर्नर है यहाँ के फागू चौहान। फोक डांसर्स में इंपॉर्टेंट है विदेशिया, जट जातिन, झुमरी, झिझिया, कजरी, पाइका और Phagua. Next question is Tamil Nadu government R N Ravi inaugurate the Octave 2023 festival in which city in Tamil Nadu? तो तमिलनाडु के किस शहर में ओक्टेव 2023 जो उत्सव है इसका उद्घाटन किया गया है? तो तमिलनाडु का शहर है थंजावुर। इस फेस्टिवल को भारत की पूर्व, जो उत्तर पूर्व भारत है, इसकी स्वदेशी कला और जो वहाँ का कल्चर, वहाँ की संस्कृति को उसको प्रदर्शित करने के लिए ही इस फेस्टिवल को आयोजित किया जाता है। तमिलनाडु से चले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ को रिवाइज़ कराती हूँ। तो तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने सिपकोट इंडस्ट्रियल पार्क है इसे इनॉग्रेट किया। तमिलनाडु ने इंट्रोड्यूस किया था इंडिया का पहला elephant death audit framework. Tamil Nadu की सरकार ने पुधुमाई पेन स्कीम शुरू की थी गर्ल्स स्टूडेंट के लिए। इसके अलावा तमिलनाडु ने इंडिया की जो पहली एंबुलेंस शुरू करी गई थी स्ट्रीट एनिमल्स के लिए, ये भी तमिलनाडु में शुरू हुई थी। तमिल थाई वाजतु यहाँ का स्टेट सॉन्ग जो है इसकी अनाउंसमेंट की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following bank has partnered with the digital banking fintech company Open to launch a digital current account for its customers? तो किस बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए डिजिटल चालू खाता शुरू करने के लिए Digital banking fintech company Open के साथ में साझेदारी करी है। तो ये साझेदारी किसने करी है? एक्सिस बैंक ने करी है। तो जो ऑथेंटिकेशन प्रोसेस है of the digital current account की, उसको कम्प्लीटली ऑनलाइन किया जाएगा, जिसमें पैन यानी जो आपका परमानेंट अकाउंट नंबर है और जो आधार आधार है उसको उसको एक वीडियो केवाईसी के थ्रू उसका उपयोग करके पूरी तरीके से जो प्रोसेस होगी वो ऑनलाइन की जाएगी। नेक्स्ट है who has been elected as a speaker of US House of Representatives. तो अभी हाल ही में अमेरिकी प्रतिनिधि सभा के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? सही आंसर है केविन मैकार्थी को जो है हाल ही में अपॉइंट किया गया। अब कुछ और अपॉइंटमेंट की बात करते हैं तो देखिए अभी एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन के सेक्रेटरी जनरल कौन बने? Doctor Vinay Prakash Singh. Bihar state मतलब इलेक्शन कमीशन ने बिहार का स्टेट आइकन अपॉइंट किया है मैथिली ठाकुर को। आईएएफ वेस्टर्न कमांड के कमांड बनी है air marshal Pankaj Mohan Sinha. BSF के डायरेक्टर जनरल बने Sujoy Lal Thaosen. Atomic energy regulatory board के चेयरपर्सन बनी है Dinesh Kumar Shukla. Next question is recently who has become the seventy ninth chess grand master of India. हाल ही में देखिए भारत के 79 नंबर के जो चेस ग्रैंड मास्टर बने हैं उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है एम प्रनेश। और एम प्रनेश 16 साल के हैं और कौन सी स्टेट से बिलोंग करती हैं ये भी ध्यान रखिएगा, तमिलनाडु से। अब चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। अभी देखिए हाल ही में 78 ग्रैंड मास्टर भी बने वेस्ट बंगाल के कौस्तव चैटर्जी। उससे पहले 77 ग्रैंड मास्टर हैं महाराष्ट्र के आदित्य मित्तल। 76 नंबर के ग्रैंड मास्टर हैं कर्नाटक के प्रणव आनंद। तो इस तरीके से हमें कुछ पहले भी ध्यान रखनी है। इंडिया के जो पहले ग्रैंड मास्टर रहे उनका नाम क्या है? विश्वनाथन आनंद। और ये कौन सी स्टेट से हैं? तमिलनाडु से। पहली वुमेन ग्रैंड मास्टर बनी एस विजयलक्ष्मी, ये भी तमिलनाडु स्टेट से रही। इंडिया के यंगेस्ट चेस ग्रैंड मास्टर बने अभिमन्यु मिश्रा। तो ये सारे पॉइंट्स भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has become the first female cricketer to have a statue cast in her honour at Sydney cricket ground in Australia. So Australia के सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में उनके सम्मान में मूर्ति लगाने वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन बनी है? राइट आंसर है बेलिंडा क्लार्क। बेलिंडा क्लार्क ने 15 टेस्ट मैच और 100 से भी ज़्यादा लिमिटेड ओवर्स के मैच खेले हैं और 1997 में डेनमार्क के अगेंस्ट में जो वनडे इंटरनेशनल हुआ था उसमें इन्होंने डबल सेंचुरी भी बनाई थी और इनका नाम है बेलिंडा क्लार्क।
यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे क्वेश्चंस हो जाते हैं कंप्लीट। सो, कल आप लोगों से जो क्वेश्चन पूछे गए थे, यानी सैटरडे जो आपसे क्वेश्चन पूछा था कि रेलवे बोर्ड के सीईओ कौन है, अनिल कुमार लाहोटी। एंड जो एकलव्य पुरस्कार मिला था वो मिला था साइकिलिस्ट स्वास्ति सिंह को। सो, आप लोगों ने सभी ने बिल्कुल राइट आंसर करी है। So thank you so much. So आज के हमारे कमेंट है प्रदीप दास एंड प्रिया। सो ऐसे ही चलिए अब आज के लिए हमारे होमवर्क क्वेश्चंस देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि जो कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट है इसकी स्थापना कब की गई थी, ये आप लोग बताइएगा। सेकंड जो क्वेश्चन है वो है आर्टिकल 32 ये बिलोंग करता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के किस पार्ट से, तो ये आपके लिए क्वेश्चन है आज के, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए काफ़ी इजी भी क्वेश्चंस हैं, इसी तरीके से क्वेश्चंस ऐसे ही एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप लोग इन क्वेश्चंस के आंसर ज़रूर करें। इसी तरीके से ये video हम यहाँ पे करती हैं एंड। सो मिलेंगे आप लोगों से अनदर इंपॉर्टेंट क्लास में। Thank you so much for watching this video.